बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बासित महमूद के बावर्ची खाना में खुशामदीद। दोस्तों, आप सब लोग का बहुत शुक्रिया मेरी वीडियोस लाइक करने के लिए, चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, अच्छे अच्छे कमेंट्स करने के लिए। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत मज़ेदार सी vegetable karahi. इसके लिए जो मैंने Ingredients लिए हैं वो बता दूँ। मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज ली हैं, एक पाव तकरीबन, इसको बारीक बारीक ऑमलेट की तरह कट कर लिया है। इसी तरीके से एक पाव टमाटर है, उनको भी मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है, जितना बारीक हो सकता था। एक पाव आलू हैं जिसको मैंने फिंगर चिप स्टाइल में कट कर लिया है। एक पाव मटर हैं छिलके समेत, ये छीलने के बाद हैं, छीलने से पहले एक पाव थे। एक पाव शिमला मिर्च है जिसको मैंने पतला पतला जूलियन कट कर लिया है। एक पाव गाजर है मेरे पास, उसको भी मैंने लंबा लंबा कट कर लिया फ्रेंच फ्राई स्टाइल में। और आधा किलो मेरे पास फूल गोभी है, ये कटिंग के बाद इतनी बची, आधा किलो का फूल था। मसालों पे आ जाते हैं। दो चम्मच मेरे पास कसूरी मेथी है, एक चम्मच मेरे पास लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच अदरक का पेस्ट है, दो tablespoon मेरे पास क्रीम है, डब्बे वाली क्रीम, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, दो चम्मच नमक, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर। और फ्रेंड्स, हम बनाना स्टार्ट करते हैं। एक खुले मुंह का बर्तन लेंगे, इसमें चार tablespoon कुकिंग oil डालेंगे, इसे थोड़ा गर्म होने देंगे। अब इसके अंदर हम फूल गोभी और जो आलू हमने कट करके रखे हैं वो डाल देंगे। आग मैंने फुल रखी है, इनको हमने फुल आग पे चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई करना है ताकि इनका जो एक सब्ज़ी का कच्चापन है वो दूर हो जाए और सब्ज़ी की क्रंचीनेस भी कायम रहे। ओवर कुक हम नहीं करेंगे इनको, लाइक सौटे स्टाइल में हम इनको सौटे करना है। फ्रेंड्स, आप अपनी मर्ज़ी से सब्ज़ियाँ कम ज़्यादा भी कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हों। मुझे यही अवेलेबल थी, मैंने यही यूज़ की। मुसलसल हिलाते रहेंगे। जी दोस्तों, पाँच मिनट हो गए हैं, तो अब हम इसके अंदर अपने मटर शामिल कर देंगे जो हमने निकाल के रखे हुए थे। इन्हें भी तेज़ आग पे हम चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई करेंगे, या उस वक्त तक फ्राई करेंगे जब तक हमारे मटर फूटने ना लगें। जी दोस्तों, हमारे मटर जो है वो फूटने लगे हैं, उनका कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसमें जो गाजरें कट करके रखी थी हम वो शामिल कर देंगे। चूल्हा फ्रेंड्स मैंने फुल ही रखा हुआ है, आग स्लो नहीं करनी, नहीं तो हमारी सब्जियां जो है उनका पानी निकल आएगा और वो मुरझाने लगेंगी। हमने इनको क्रंची ही रखना है। इन्हें भी मिक्स करेंगे हम, इन्हें दो मिनट के लिए हार्डली या तीन मिनट के लिए हम फ्राई करेंगे।
जी दोस्तों, हमारी गाजरें भी फ्राई हो चुकी हैं। इसके अंदर अब हम शिमला मिर्च शामिल कर देंगे और इसे भी हम एक से डेढ़ मिनट ही फ्राई करेंगे हाई फ्लेम के ऊपर, तेज़ आग के ऊपर, ताकि शिमला मिर्च भी मुरझाए नहीं, इसका सिर्फ कच्चापन दूर हो जाए और क्रंचीनेस कायम रहे अपनी जगह पर। जी दोस्तों, तो डेढ़ मिनट हो गया है। अब हम इनके अंदर, मैं फ्रेंड्स बताना भूल गया था, आधा टेबल स्पून हम काली मिर्च का पाउडर शामिल करेंगे। उससे सब्जियों के अंदर एक बहुत प्यारी सी खुशबू आ जाएगी। तो इन्हें हम मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से दोबारा एक मिनट के लिए बस। जी दोस्तों, तो हम इन vegetables को निकाल लेंगे किसी दूसरे बर्तन में। अब इसी पैन में हम दो tablespoon कुकिंग oil डालेंगे और जो हमने प्याज रखा हुआ था वो हम इसमें शामिल करेंगे। और दोस्तों, हम इस प्याज को उस वक्त तक भूनते रहेंगे जब तक प्याज नरम और हल्का ब्राउन नहीं हो जाता। फुल ब्राउन नहीं करना, सॉफ्ट और हल्का सा ब्राउन करना है ताकि हमारी जो ग्रेवी है कढ़ाई की वो बहुत मज़ेदार से बहुत प्यारे से कलर वाली हो। तो तकरीबन आठ से दस मिनट लगेंगे इसको करने में। अब मैंने फ्लेम मीडियम रखा हुआ है। जी दोस्तों, तो हमारा प्याज ऑलमोस्ट ब्राउन होने लग गया है। तो इसके अंदर हम अदरक और लहसुन का पेस्ट शामिल कर देंगे और इसे भी तकरीबन तीन चार मिनट तक हम भूनेंगे ताकि इसकी भी, इसका कच्चापन भी दूर हो जाए, खुशबू भी अच्छे से प्याज में मिक्स हो जाए। जी दोस्तों, तो तकरीबन पाँच मिनट मैंने अदरक लहसुन को भी भून लिया है। अब हम इसके अंदर टमाटर शामिल करेंगे और इन्हें भी उस वक्त तक मिक्स करते करते पकाएंगे जब तक हमारे पास एक स्मूथ सा पेस्ट रेडी नहीं हो जाता। तो एक दो मिनट फ्राई कर लें इसको। और हमारे जो स्पाइसेस थे, जो हमने ड्राई Ingredients यानी ड्राई मसाले जो रखे हुए थे, खुश्क मसाले, वो हम इसमें शामिल कर देंगे। नमक के अलावा। नमक क्योंकि मैं लास्ट में शामिल करूँगा, नमक एंड में शामिल करेंगे। सारे मसाले हम डाल देते हैं क्योंकि जब हमने जो सब्जियां रखी हैं उनको भी जब डालेंगे उस वक्त हम नमक शामिल करेंगे, अभी नहीं शामिल करेंगे। फ़िलहाल इन मसालों को हम अच्छे से भूनेंगे। आग मैंने मीडियम रखी हुई है ताकि मसाले जल ना जाएं। इन्हें मिक्स करते जाएंगे और जब तक एक स्मूथ सा पेस्ट नहीं रेडी हो जाता तब तक हम मिक्स करते रहेंगे, चम्मच चलाते रहेंगे। जी दोस्त, हमारा मसाला जो है मेल्ट होने लगा है थोड़ा थोड़ा, अच्छा खासा ड्राई हो गया और मिक्स हो गया है, लेकिन मुझे लग रहा है जल रहा है। थोड़ा सा पानी शामिल करूँगा इसके अंदर, मुझे थोड़ी सी मसाले की जलने की स्मेल आ रही है। तो तकरीबन दो टे, दो टेबल स्पून मैंने अभी डाला है। इसको हम मिक्स करते करते भूनते जाएंगे क्योंकि हमें प्योर बिल्कुल स्मूथ पेस्ट चाहिए अपने मसाले का।
जी दोस्तों, तो हमारा मसाला ऑलमोस्ट रेडी है। तो जो vegetables हमने निकाली थी वो इसमें शामिल कर देंगे हम। इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं हमारी vegetables मुरझाई नहीं है, माशाल्लाह क्रंची क्रंची और खड़ी खड़ी सी हैं, क्रिस्पी सी। तो सारा मसाला इवनली हम इन पे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। अच्छे से मिक्स हो गया दोस्तों। तो इसके ऊपर हम जो नमक था हम वो शामिल कर देंगे जो हमने रखा हुआ था, दो टेबल स्पून नमक, सॉरी दो टीस्पून था, सॉरी टेबल स्पून नहीं था, वो डाल देंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। जी दोस्तों, तो अब हम इसको तकरीबन एक कप पानी डालेंगे और इसको हम मिक्स करेंगे दोबारा से। अगर हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम थोड़ा सा पानी और शामिल कर लेंगे, क्योंकि हमें थोड़ा पानी वाला इसको रखना है। ज़रूरत है थोड़ी सी और पानी थोड़ा सा और शामिल कर लेते हैं, आधा कप डाल लेते हैं और डेढ़ कप पानी चला गया। इसको मिक्स करते हैं। अब इसको तेज़ आग पे, बल्कि मीडियम आग पे हम कवर करके पाँच मिनट पकाएंगे ताकि सब्जियां अगर थोड़ी सी भी कच्ची तो वो पक जाएं। जी दोस्तों, तो हम देखते हैं हमारी सब्जियां भी अच्छे तरीके से कुक हो चुकी हैं और मसाला भी जो है वो ऑयल छोड़ने लगा है। तो अब हम इसके ऊपर कसूरी मेथी जो थी हमारे पास वो डाल देंगे, इसे भी मिक्स कर लेंगे। इसे दोबारा दो मिनट के लिए हम हल्की आग पर ढक देंगे ताकि कसूरी मेथी की खुशबू भी हांडी के अंदर अच्छे से मिक्सअप हो जाए। जी दोस्तों, तो देखते हैं माशाल्लाह बहुत प्यारी खुशबू, बहुत प्यारा टेक्सचर हमारे सालन का आ चुका है। ऑयल भी सेपरेट होने लगा क्योंकि ऑयल थोड़ा सा यूज़ किया था इसलिए थोड़ा सा ही आएगा। तो अब हम चूल्हा बंद करके इसमें फ़्रेश क्रीम डाल देंगे जो हम लोगों ने रखी हुई थी स्टार्टिंग में, ये डाल देंगे और हम इसको मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से और चूल्हा बंद कर देंगे। जी दोस्तों, तो हमारी फ़्रेश क्रीम भी मिक्स हो चुकी है। तो अब हम इसको डिश आउट करते हैं। जी दोस्तों, हमारी मज़ेदार सी creamy creamy spicy spicy vegetable kadai ready है। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे इजाज़त दे दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।